हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चेनल अपनी घर की रसुई में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है तो बहुत दिनों से जो है मैं वीडियो रेकोड नहीं कर पारी थी फ्रेंट्स थोड़ा सा प्रॉब्लम्स के चलते तो अब से आपको continue वीडियो देखने के लिए मिलेगा तो प्लीज मेरे चेनल को like, share, comment और subscribe करना ना भूले फ्रेंट्स और अभी का बज़रा है साम का 6 बज़रा है और मैं आज आती हूँ पूजा का रूम में पूजा करने के लिए दियावत्ति करने के लिए तो ये मेरा चोटा सा पूजा का मंदिर है और हर दिन मैं थोड़ा सा जल्दी पूजा कर लेती हूँ साम होने से पहले ही लेकिन आज थोड़ा सा लेट हो गया तो मेरा पूजा कंपलीट होने के बाद मैं मैं आ जाती हूँ रूम में तो ये जो रूम है आपको रेंटेड हाउस है ये अपना वर्मानेंट घर नहीं है फ्रेंट्स तो अब मैं जनिशा को पढ़ाने के लिए बुक्स कॉपी निकालती हूँ क्योंकि कोबिट के चलते है यहां पर मैं जनिशा को हूं मर्क करवा रही थी तो जनिशा का हूं मर्क कंपलीट होने के बाद में मैं आ जाती हूं किचेन में तो यहां पर ही मैं दिन में ही जने भीगो के रखी हूई थी तो इसे चने को मैं अच्छी तरह से साब कर लूगी सबसे पहले क्योंकि चने में कंकड वगेरा रहते हैं और बहुत सारे गंदगी भी रहती है तो इसलिए अच्छी तरह से चने को साब कर ले रही हूँ और ये जो है सब्रकार का चणा मिक्स है जैसे काबुली चणा हुआ, लाल चणा हुआ और मठर चणा हुआ तो सब मैं मिक्स करके बना रही हूँ इससे बहुत ही तेस्टी लगता है तो अब मैं यहाँ पर कुकर को गैस पे चड़ा कर गरम कर चुकी थी तो इसमें मैं सर्सो का तेल एड़ कर रही हूँ सर्सो के तेल गरम होने पर मैं यहाँ पर जीरा और सर्सो डाल लेती हूँ अब मैं यहाँ पर अद्रक लसन और प्याज का पेस्ट डालती हूँ मैं यहाँ पर प्याज नहीं एड़ की हूँ प्याज का पेश्ट एड़की हूँ आप चाहे तो प्याज तेल में डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से मैं फ्राई कर लेती हूँ अब मैं यहाँ पर ही कुछ सुखे मसाले जैसे जीरा पाउडर धर्मिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डाल लेती ह हूँ और अच्छी तरह से मसाले को भी फ्राई कर लेती हूँ तो देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी एड़ कर रही हूँ ताकि मसाले हमारा जो है जल ना जाए बोलकर तो इसे भी अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर लेंगे तो मसाले जो है अच्छी तरह से पक चुके हैं आप देख सकते हैं यह ओईल छोड़ने लगा है तिल छोड़ने लगा है तो अब मैं यहाँ पर ही तीन टमाटर को ग्राइंड करके सबसे पहले में रखी थी पेस्ट बना कर तो वह मैं डाल दे रही हूँ आप चाहे तो ऐस आट कर लए अँगे गार तो मेरा देती हैं राइसे वह मिक्स और इसे भी मैं मसाले के साथ में थोड़ी दिर के लिए फ्राइ करूंगी अब मैं यहाँ पर गरम मसाला एड़ कर रही हूँ और थोड़ा सा में कस्तूरी में थी एड़ कर रही हूँ मेरे पास में धन्या के पत्ते नहीं थे तो मैं यहां पर कस्तुरी में थी एड़ कर रही हूँ आप चाहे तो धन्या का पत्ता भी एड़ कर सकते हैं अब मैं यहां पर जन्य को अच्छी तरह से फ्राइ करने के बात में में यहाँ पर थोड़ा सा पानी हैड कर लेटी हम हमें अब में यहां पर कुककर को बंद कर लेती हूं और इसे धूसरी होने के छोड़ देती उन थो तक में यहां पर सत्तू के बना लेती हूं तो यहां मेंने कट ऊट Ellis यह धाला है और अजवाईन लिया है थोड़ी से मैंने प्याज लिया है कि Mr. के मिरची K पॉरी कि थोड़ी सिमने कटिवी लेसन और थोड़ी सिमने कreid किया हुआ अध्रक ढाल रही हूं तो अध्रक का कलर जो है आपको रेडिस लगेगा क्योंकि मैं चुकुंदर ग्रेट की थी उसी में ही आद्रक को भी ग्रेट कर दी तो इसी के जलते आद्रक का कलर जो है रेड हो गया अब मैं यहां पर ही सर्सो का तेल डाल रही हूं और आधा कटी हुई निम्बू एड कर रही हूं यहा हमारा सत्टू का जो पराथा रहता वहां बहुत ही टेस्टी लगता है तो इसे आप चाहे तो हातों के सारे से भी मिक्स कर सकते हैं तो देखें मिक्स कर ली हूं तो यहां पर हम लोग सप्टू की पराथे बनाएंगे तो इसके लिए मैंने पहले से यह आठा को सानकर रखा हुआ था तो सबसे पहले हम लोग तोड़ लेंगे और इसे कटोरी की सेपन देंगे ताकि हमारा जो स्टपिंग है सत्टू का वह अच्छी तरह से इसमें फील हो जाए तो यह देखे इस तरह से हमं लोग इसे स्टपिंग को वह ना है और चारो तरब से इसे क्लोस कर लेरा धे Interjective देखे efforts है तो इसी तरह से मैंने सारे भना के रख लिए हैं आप देख सकते हैं तो अब हम लोग बनाएंगे गीजैंगे पर अटा रचा सissements अब्पारा तो यहां पर हमी थोड़ा सा मैं लगाता है तो हमें शेफ देंगे कि अब ध्यान से देखे में Angshir Panajar Rain की ते में छोब भी बहार नहीं निकल रहा नहीं और इसे अब हम लोग अच्छी तरह से लेंगे दोनों तरब से तो यहां पर मैं रिफाइंड ओयल का इस्तमाल कर रही हूं आप चाहे तो घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं बटर का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन मैं यहां पर रिफाइंड ओयल का इस्तमाल कर रही हूं क्योंकि ज तो देखिए हमारा सत्तू पराठा बनके तयार हो गया है तो मैं यह आपर प्लेट में निकाल ले रही हूँ आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आयागा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फ्रेंड्स बाइबाइ फ्रेंड्स